हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आप सभी का pw nursing wallah में। और हम लोग बात करेंगे हमारे जो अगला टॉपिक है उसके बारे में। हमने कल कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में बात कर ली थी, आज हम लोग बात करेंगे फैट, प्रोटीन और विटामिन्स के बारे में। चलिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे किसके बारे में। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग फैट के बारे में। थोड़ा फैट के बारे में देखेंगे, फिर प्रोटीन के बारे में, और फिर लास्ट फाइनल हम लोग देखेंगे किसके बारे में, विटामिन्स के बारे में देखेंगे। चलिए फैट देखिए क्या होता है। सिंपल मॉलिक्यूल होते हैं किसके, फैट, इन्हीं को हम लोग लिपिड्स भी कहते हैं। फैट या लिपिड्स नाम दे देते हैं। सिंपल मॉलिक्यूल ऑफ ग्लिसरॉल किसके बने होते हैं? सिंपल मॉलिक्यूल होते हैं ग्लिसरॉल और थ्री ग्लिसरी एल्डिहाइड के, अल्कोहल और इन सबसे मिलकर बने होते हैं। तो simple molecule of glycerol and three, three glyceraldehyde से मिलकर ये जो है बने होते हैं। तो क्या होगा, देखो फैट किसे कहेंगे, simple molecule of glycerol, glycerol and three glyceraldehyde, इनसे मिलकर बना होता है क्या आपका फैट और लिपिड जो है इनसे मिलकर बना होता है, जिसको हम लोग, या मैं इसको ग्लिसरल्डिहाइड या ट्राइग्लिसराइड भी बोल सकता हूं। क्या बोल सकता हूं इसको, ज्यादा बेहतर रहेगा ट्राइग्लिसराइड बोल दो तो ज्यादा बेहतर रहेगा। Three molecules of triglyceride, clear है बात। चलिए अब हम लोग फैट का क्लासिफिकेशन देखते हैं। फैट का क्लासिफिकेशन, फैट कैसे डिवाइड होता है, फैट किन किन पार्ट्स में डिवाइड होता है, देखिएगा फैट की बात करेंगे। Fat, simple fat, compound fat, simple fat, compound fat, derived lipid या simple lipid, compound lipid, derived lipid, इन पार्ट्स में जो है ये डिराइव होता है। देखिए सबसे पहले सिंपल, कंपाउंड, डिराइव्ड और एक होता है स्टेरोल। चलिए सबसे पहले आता है सिंपल, सिंपल, सेकंड नंबर पे आता है कंपाउंड जो कि मिलकर बना होता है। कंपाउंड का मतलब होता है संयुक्त, compound lipid. And the third one is derived, derived और फोर्थ होता है स्टेरोल। ये चार कैटेगरी में ये बटा होता है। सिंपल लिपिड के अंदर जो है ये आते हैं आपके, सिंपल लिपिड्स के अंदर आते हैं वैक्स हो गया, हाँ, उसके अलावा फैट हो गया, ऑयल हो गया, ये सब किसके अंदर आते हैं? सिंपल जो घी होता है ना घर का, फैट, एंड ऑयल, ये किसके अंदर आता है? सिंपल लिपिड्स के अंदर। उसके अलावा वैक्स हो गया, वैक्स जो मोमबत्ती का जो वैक्स देखते हैं ना, मोमबत्ती का जो वैक्स होता है वो भी किसमें आता है? वो भी आपके सिंपल लिपिड्स में ही कंसिडर किया जाता है। और ये जो है रूम टेम्परेचर पर जो है वो लिक्विड और सॉलिड स्टेट में रह सकते हैं। नेक्स्ट कंपाउंड लिपिड के अंदर आता है आपका लिपोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन। इसके अंदर क्या क्या आएगा? लिपोप्रोटीन जो लिपिड और प्रोटीन का बना होता है, लिपोप्रोटीन जो लिपिड प्लस प्रोटीन का बना होता है, क्योंकि कंपाउंड है, संयुक्त है वो, वो क्या है, नाम ही उसका संयुक्त है, लिपिड प्लस प्रोटीन का बना होता है। नेक्स्ट दूसरा होता है ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन जो कि किसका बना होता है आपके ग्लाइकोजन और लिपिड, जो है ग्लाइकोजन और लिपिड का बना होता है, ग्लाइकोजन प्लस लिपिड का बना होता है। और एक होता है फोस्फोलिपिड जो फॉस्फेट और लिपिड का बना होता है, तीन होते हैं इसके अंदर। फोस्फोलिपिड जो किसका बना होता है, फॉस्फेट प्लस लिपिड्स का बना होता है। तो ये तीनों एग्जाम्पल किसके हैं? कंपाउंड लिपिड के। बहुत सारे सवाल सीधे सीधे यहीं से पूछे जाते हैं भैया कंपाउंड लिपिड का एग्जाम्पल कौन सा है, तो आप यहाँ पर लिपोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन और फोस्फोलिपिड का एग्जाम्पल जो है वो बता सकते हैं। किसके अंदर? आपके कंपाउंड लिपिड के अंदर। सेम ऐसे डिराइव्ड लिपिड के अंदर क्या आते हैं आपके? डिराइव्ड लिपिड के अंदर जो सिंपल और कंपाउंड दोनों से मिलकर जो बने होते हैं, किस डिराइव्ड के अंदर क्या आता है? Simple plus compound lipid. Simple और कंपाउंड लिपिड को मिला के जो बनाया जाता है वो किसमें आता है? आपके डिराइव्ड लिपिड के अंदर जो है वो आता है। और लास्ट में आपका होता है स्टेरोल, वो भी एक अलग ही कैटेगरी में हम लोग मेजर करते हैं। तो ये चार तरीके के क्या होते हैं, ये चार तरीके के जो हैं ये हमारे फैट्स होते हैं। नेक्स्ट बात करें हम लोग, अब देखिएगा यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो बात बताते हैं आपको, जो लिपोप्रोटीन है, कंपाउंड लिपिड की बात करते हैं, कंपाउंड लिपिड के अंदर जो लिपोप्रोटीन है इसके पांच टाइप होते हैं। किसकी बात कर रहा हूं? लिपोप्रोटीन की। देखिएगा लिपोप्रोटीन फर्दर डिवाइड होता है, लिपोप्रोटीन जो लिपिड प्लस प्रोटीन का बना होता है, लिपोप्रोटीन नाम से समझ में आ रहा होगा, लिपिड प्लस प्रोटीन का बना होता है। और इसके पांच टाइप्स होते हैं, इसके पांच सब टाइप्स होते हैं, जिसके अंदर पहला होता है काइलोमाइक्रोन्स, पहला होता है काइलोमाइक्रोन्स, काइलोमाइक्रोन्स। काइलोमाइक्रोन्स क्या होते हैं? ये जो आपके ट्राई इंटेस्टाइन में बनते हैं। कहां बनते हैं? सिंथेसिस इन इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन में बनते हैं ये, सिंथेसिस इन इंटेस्टाइन। एब्जॉर्प्शन भी बढ़ाते हैं, सेकंड वन इज, पहला होता है काइलोमाइक्रोन, सेकंड होता है एचडीएल हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, फिर होता है एलडीएल लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन, एक होता है VLDL very low density lipoprotein. तो सबसे पहला होता है VLDL very low density lipoprotein. सबसे पहले नाम लिख देते हैं इनका, वीएलडीएल, इसका नाम है very low density lipoprotein. Third one is LDL low density lipoprotein. यहां से सीधे सीधे सवाल बनते हैं, इनका नाम पूछ लेते हैं, इनमें से बैड कोलेस्ट्रॉल किसे कहते हैं, गुड कोलेस्ट्रॉल किसे कहते हैं, अच्छी फैट कौन सी होती है, बुरी, सब बता देते हैं। अभी देखो आपको लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन और next one is HDL high density lipoprotein, high density lipoprotein. और एक और होता है यहां पर फ्री फैटी एसिड, पांचवा होता है जिसका नाम है free fatty acid, free fatty acid. तो आपको ये पांच नाम याद रखने हैं, काइलोमाइक्रोन्स, वीएलडीएल, एलडीएल, एचडीएल और फ्री फैटी एसिड्स। याद रखिएगा ये पांच नाम, पांच जो है लिपोप्रोटीन के टाइप होते हैं। अब देखिएगा बात करते हैं इनके बारे में। जो आपका एचडीएल है इसे गुड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। एचडीएल को क्या कहते हैं? गुड कोलेस्ट्रॉल। यहां से सवाल बहुत बार आ चुका है, इसको गुड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं क्योंकि ये क्या करता है, जो भी हमारे अंदर जो फैट्स होते हैं उनको डाइजेशन के लिए किधर की तरफ मूव कराता है। ये डाइजेशन के लिए जो फैट्स है या जो भी मॉलिक्यूल्स है उनको लीवर तक लेकर जाता है। जबकि एलडीएल को बैड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं क्योंकि ये डाइजेशन नहीं होने देता और ये क्या करता है, एक्यूमुलेट करवाता है। ये डाइजेशन करवाता है फैट्स का अच्छे तरीके से ताकि वो हमारी आर्टरी और वेन के अंदर जो है एक्यूमुलेट ना हो पाए। जबकि जो आपका लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन है इसको बैड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं क्योंकि ये जो है वो क्या करता है, लीवर से दूर लेकर जाता है। फैट्स को किधर लेकर जा रहा है, लीवर से दूर लेकर जा रहा है, जबकि ये लीवर की तरफ लेकर जाता है, जबकि आपका जो बैड कोलेस्ट्रॉल है ये लीवर से दूर लेकर जाता है। याद रखिएगा, क्लियर है बात। तो यहां पर ये पांच टाइप्स होते हैं लिपिड के बारे में, हमने यहां तक की बातें की। अब देखो लिपिड के जो अगर बात करें फैटी एसिड्स के, तो फैटी एसिड्स के भी जो फ्री फैटी एसिड्स है उनके भी टाइप होते हैं। फैटी एसिड जो पांचवा टाइप आपने लिखा था, देखो यहां पर फ्री फैटी एसिड है ना, वो उसके भी टाइप्स होते हैं दो तरीके के, एक होता है सैचुरेटेड, एक होता है अनसैचुरेटेड। तो फैटी एसिड Fatty acid. Fatty acid दो तरीके के होते हैं, एक होता है सैचुरेटेड, एक होता है अनसैचुरेटेड। सैचुरेटेड फैटी एसिड और दूसरा होता है unsaturated fatty acid. Unsaturated fatty acid. देखिएगा क्या होता है दोनों के बीच में डिफरेंस। अगर जो कार्बन कार्बन के बीच में जो बॉन्ड है, जो कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड है, उनमें सब में बॉन्ड सिंगल चेन है, इस तरीके से सी सी सी, जो कार्बन कार्बन की चेन है फैट के अंदर, उसमें अगर क्या है केवल सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है, इसको बोलते हैं हम लोग सैचुरेटेड, क्योंकि सब सैचुरेटेड है, ऐसा नहीं कि कहीं डबल बॉन्ड कहीं ट्रिपल बॉन्ड, सब कुछ सैचुरेटेड है, that's why we call it saturated fatty acid. लेकिन अगर जो बॉन्ड है वो अगर जो है वो अलग-अलग है, वो अलग-अलग है, तो उसको आधार पर इसको दो भागों में बांटा है। कैसे? एक मोनोसैचुरेटेड, एक पॉलीसैचुरेटेड। एक होता है मोनोसैचुरेटेड, मोनो अनसैचुरेटेड, कि भैया एक जगह जो है वो क्या है, डबल बॉन्ड है। कैसे? C C C double bond C C C, मतलब एक जगह क्या है, एक जगह डबल बॉन्ड आ गया, मतलब मोनो अनसैचुरेटेड। और पॉली अनसैचुरेटेड का मतलब होता है कि मतलब कोई डिफाइन नहीं है, पॉली अनसैचुरेटेड मतलब C double bond C C single bond double bond C double bond, ऐसे करके मतलब कितने भी जो है डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड हो सकते हैं। तो आपका जो ओलिव ऑयल और पीनट ऑयल आता है वो इसके अंदर आता है। ओलिव ऑयल, पीनट ऑयल वो इसका एग्जाम्पल होता है। अगर बात करें पोली वाले का तो लिनोलिक एसिड और लिनोलेनिक एसिड, यहां से बहुत सवाल आते हैं। लिनोलिक एसिड, लिनोलिक एसिड और लिनोलेनिक, ये किसका एग्जाम्पल है? ये है आपके पॉली अनसैचुरेटेड के एग्जाम्पल है। और यहां पर एक और आता है आर्किडोनिक एसिड, आर्किडोनिक एसिड भी इसी का एग्जाम्पल है, A R C H I arachidonic acid, arachidonic acid, ये भी इसी का एग्जाम्पल है। लिनोनिक, लिनोलेनिक और आर्किडोनिक जो है इसके एग्जाम्पल है। और अगर बात करें आपका सैचुरेटेड की बात करें तो यहां पर एसिटिक एसिड, पाल्मिटिक एसिड, ये सब किसके एग्जाम्पल है? ये इसके एग्जाम्पल है। Acetic acid, palmitic acid ये सब किसके एग्जाम्पल है? ये आपके सैचुरेटेड के एग्जाम्पल। और यहाँ से सवाल, बहुत सारे सवाल जो है एग्जाम में आते हैं भैया, क्योंकि इसके ऊपर सबसे ज्यादा सवाल मैंने एग्जाम में देखे हैं अब तक। सीधा सीधा पूछता है लिनोलिक एसिड, लिनोलेनिक एसिड जो है वो किसके एग्जाम्पल है और कैसे पूछे जाते हैं, सीधे सीधे सवाल आते हैं यहाँ पर। क्लियर है? तो इनको अब देखो कुछ और भी नाम है, जैसे यहाँ पर इनके नाम याद रखिएगा, इनको मूफा और पूफा भी कहते हैं। मूफा पूफा के mono unsaturated fatty acid, unsaturated fatty acid तो इसको बोलते हैं MUFA, mono unsaturated fatty acid MUFA के नाम से जानते हैं, जबकि इसको बोलते हैं PUFA, poly unsaturated fatty acid. PUFA के ऊपर बहुत सवाल आते हैं, बहुत मूफा और पूफा के ऊपर सवाल पूछे जाते हैं। और याद रखिएगा जो लिनोलिक एसिड है, एक लाइन नेक्स्ट और एक दो चीजें और बता रहा हूं। जो आपका लिनोलिक एसिड है, ये linoleic acid most essential fatty acid है, ये मोस्ट असेंशियल फैटी एसिड है जो कि ओमेगा सिक्स फैटी एसिड कहलाता है। ये most essential, most essential fatty acid होता है और इसी को हम लोग बोलते हैं ओमेगा सिक्स फैटी एसिड। और यहां से सवाल आता है भैया, सेम इसी का दूसरा भाई जो लिनोलेनिक एसिड है, लिनोलेनिक, जो लिनोलेनिक एसिड है वो ओमेगा थ्री फैटी एसिड कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? ओमेगा थ्री फैटी एसिड। यहां से सवाल बहुत पूछे जाते हैं, ओमेगा सिक्स और ओमेगा थ्री के नाम से किसे जाना जाता है, सवाल आते हैं, बहुत सारे सवाल आते हैं। क्लियर है बात यहां तक की? तो ये हमने बात की किसके बारे में, हमारे फैट्स के बारे में बातें खत्म की। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं प्रोटीन्स के बारे में। तो हमारे माइक्रो जो macronutrients है वो खत्म हो जाएंगे। देखिए प्रोटीन क्या होते हैं, पहली बात तो हम लोग इनको हमारी बॉडी बिल्डिंग फूड में इंक्लूड करते हैं। कैसे होते हैं? बॉडी बिल्डिंग फूड होते हैं, मतलब जो हमारी बॉडी को बनाने के काम करते हैं। क्या होते हैं? बॉडी बिल्डिंग फूड। किसमें इंक्लूड किया जाता है? Include in body building, body building food के अंदर इंक्लूड करते हैं। किसकी बनी होती है? प्रोटीन्स जो है वो चेन ऑफ अमाइनो एसिड्स की बनी होती है। किसकी बनी होती है? Proteins are made up of chain of amino acid, chain of amino acid, amino acid की चेन से मिलकर बनी होती है। जैसे मानिएगा एक अमाइनो एसिड, <coughs> सॉरी, एक अमाइनो एसिड ये है ग्लिसरीन, हाँ, वेलिन या ट्रिप्टोफान, या हिस्टिडीन, आर्जिनिन, ये सारे क्या बोल रहा हूं मैं, ये सारे के सारे अमाइनो एसिड हैं। और इन सबसे मिलकर एक जो चैन बनी है, ये चैन आपकी क्या कहलाती है, ये चैन आपकी जो है ये प्रोटीन कहलाती है। तो the group of amino acid और the chain of amino acid, amino acids की जो चैन है, जो ग्रुप है, वो क्या कहलाता है आपका, प्रोटीन कहलाता है। वो क्या कहलाता है, प्रोटीन कहलाता है। याद रखिएगा, यहां से सवाल आते हैं कि प्रोटीन किसे कहते हैं। नेक्स्ट, जो, जो प्रोटीन शब्द है वो किसने दिया था, मुल्दर ने 1938 में जो है, मुल्दर ने, याद रखिएगा प्रोटीन वर्ड जो है वो किसने दिया, मुल्दर ने 1938 में जो है वो प्रोटीन टर्म दिया। बर्जीलियस को भी बोला जाता है इसमें, याद रखिएगा बर्जीलियस का भी बहुत इंपॉर्टेंट है प्रोटीन में। प्रोटीन जो टर्म है वो किसने दिया, मुल्दर ने दिया 1938 के अंदर। क्लियर है बात। नेक्स्ट जो प्रोटीन है, याद रखिएगा ये प्रोटीन किसके बने हैं, अमाइनो एसिड के अंदर, और इसके अंदर क्या क्या होता है, nitrogen, oxygen, carbon, hydrogen, oxygen सब कुछ होते हैं। तो इट कंटेन, भाई क्योंकि सब कुछ अमाइनो, अमाइनो एसिड के अंदर भी होगा तो इनके अंदर भी होगा, तो it contain nitrogen, hydrogen, nitrogen, hydrogen, carbon, oxygen, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, और उसके अलावा क्या है, और उसके अलावा आपके सल्फेट, फॉस्फेट भी इसके अंदर होते हैं। सल्फेट फास्फोडाइएस्टर बॉन्ड्स की जुड़े द्वारा होते हैं ना, सल्फेट, फॉस्फेट, ये सब क्या है, ये सब जो है आपके ये इसके अंदर पाए जाते हैं, प्रोटीन के अंदर पाए जाते हैं। चलिएगा अब बात करते हैं क्लासिफिकेशन प्रोटीन का, किसके आधार पर, उसके फंक्शंस के आधार पर और उसकी स्ट्रक्चर के आधार पर। देखो तो क्लासिफिकेशन ऑफ प्रोटीन और देख लेते हैं। Classification of protein, classification of protein, protein का क्लासिफिकेशन देखिएगा दो तरीके से बताऊंगा आप लोगों को, एक फंक्शन के आधार पर और एक स्ट्रक्चरल के आधार पर। तो functional classification, functional classification and the second one is structural classification.
मतलब फंक्शन, फंक्शनल में क्या क्या आएगा, फंक्शन के आधार पर हम प्रोटीन्स को बांटेंगे। जैसे कुछ प्रोटीन क्या करती है, कुछ प्रोटीन क्या काम कर रही है, कुछ प्रोटीन क्या काम कर रही है, तो उनके फंक्शन के आधार पर हम लोग जो है वो इनको बांट रहे हैं। जैसे सबसे पहले अगर बात करें तो सबसे पहले जैसे आपका आता है फंक्शन के आधार पर स्ट्रक्चरल जो है, या मैं बोलूं सबसे पहले आएगा एंजाइमेटिक प्रोटीन। जैसे कुछ जो प्रोटीन है वो एंजाइम की तरह काम करती है, तो एंजाइमेटिक प्रोटीन, एंजाइमेटिक प्रोटीन। और एंजाइमेटिक प्रोटीन के अंदर एग्जाम्पल किसका आता है, पेप्सिन। किसका एग्जाम्पल आएगा यहां पर, पेप्सिन का और ट्रिप्सिन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, पेप्सिन और ट्रिप्सिन। ये कुछ जो प्रोटीन है वो एंजाइम की तरह काम करती है और उसमें सबसे अच्छा एग्जाम्पल कौन सा है, पेप्सिन। चलो पहला हो गया। सेकंड है हार्मोनल प्रोटीन, मतलब कुछ प्रोटीन जो है वो हार्मोन की तरह काम करती है, हार्मोनल प्रोटीन। कुछ प्रोटीन जो है वो हार्मोन की तरह काम करती है, उन्हें क्या कहते हैं, हार्मोनल प्रोटीन। और उसका एग्जाम्पल हो जाएगा इंसुलिन। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा उसका, इंसुलिन एंड ग्रोथ हार्मोन। कुछ प्रोटीन जो है वो ट्रांसपोर्ट का काम करती है, मतलब मॉलिक्यूल्स को लेकर जाती है। जैसे आपका हीमोग्लोबिन हो गया, वो भी एक प्रोटीन है और वो भी जो है ऑक्सीजन को लेकर जा रही है, तो ट्रांसपोर्ट प्रोटीन। थर्ड आ गया ट्रांसपोर्ट प्रोटीन। एग्जाम्पल को यहां बोल्ड कर देते हैं। ट्रांसपोर्ट प्रोटीन का एग्जाम्पल हो गया हीमोग्लोबिन, ठीक है। इसके अलावा और भी होते हैं कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन, जैसे एक्टिन मायोसिन जो है आपके कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होते हैं। कुछ जेनेटिक प्रोटीन वो आपके जैसे न्यूक्लिक एसिड हो गया, ये सब जेनेटिक। तो ये फंक्शंस के आधार पर बांटा हम लोगों ने। स्ट्रक्चरल के आधार पर हम लोग बांटेंगे, जैसे जो स्ट्रक्चर बना रही है, जो इंपॉर्टेंट भूमिका निभा रही है किसमें, स्ट्रक्चर बनाने में। जैसे आपका हो जाएगा सिंपल प्रोटीन जिसके अंदर अमाइनो एसिड्स होते हैं केवल, कॉन्जुगेटेड जिसमें अमाइनो और प्रोटीन भी होते हैं, सिंपल प्रोटीन। दूसरा कॉन्जुगेट, कॉन्जुगेट, ये सब किसके अंदर आते हैं, ये स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन के अंदर आते हैं। तो आपसे सवाल ज्यादातर यहां से पूछते हैं कि इनमें से कौन सा एंजाइमेटिक प्रोटीन है, इनमें से कौन सा जो है हार्मोनल प्रोटीन है, यहां से सवाल बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। तो ये हमने बात की किसके बारे में, ये हमने बात की फैट और प्रोटीन के बारे में। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, विटामिन्स के बारे में, और फिर हम लोग कुछ डिजीज जैसे मैरास्मस क्वाशियोरकोर के बारे में बात करेंगे और फिर हमारा ये टॉपिक जो है खत्म हो जाएगा। चलिए तो मिलते हैं आप लोगों से अगले पार्ट में। Till then bye bye, take care, thank you so much. और बात करेंगे आगे हम लोग किसके बारे में, विटामिन्स के बारे में, विटामिन की टेबल्स के बारे में। थैंक यू सो मच, अगले पार्ट में मिलते हैं आप लोगों से।